हेलो बच्चों, कैसे हो आप? मेरा नाम है अभिषेक कानोडिया और आपका फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल SANDEEP COACHING CLASSES पर। बच्चों, आज हम capacitor के कुछ और न्यूमेरिकल्स और कुछ कंसेप्चुअल क्वेश्चन लेके आए हैं जो आपकी बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इस पर ऑब्जेक्टिव्स भी बनते हैं और बड़े-बड़े क्वेश्चंस भी बनते हैं। तो चलिए क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि इस क्वेश्चन में क्या है जो ये सीबीएसई का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले आपको क्या दिया हुआ है मैं बताना चाहूँगा। आपको दो डायग्राम दिए हुए हैं, ए डायग्राम और एक बी डायग्राम। ए डायग्राम में आपको एक capacitor नज़र आ रहा होगा जिसकी प्लेट्स का एरिया ए है और दोनों प्लेट्स के बीच की डिस्टेंस कितनी है डी, और इसमें क्या भर रखा है, dielectric भर रखा है जिसका dielectric कांस्टेंट है के। ये आपको फिगर ए समझ आ गया होगा। अब फिगर बी को आप देखें तो फिगर बी का, अ, में जो दो प्लेट्स है उनके बीच की डिस्टेंस डी है, पिछली बार भी डी थी और इस बार भी डी है। और यहाँ पर क्या किया, यहाँ पर एक dielectric भरा था और यहाँ पर dielectric एक नहीं कितने भरे हुए हैं, दो। आधे पोर्शन में फर्स्ट dielectric भरा हुआ है जिसका dielectric कांस्टेंट है के टू और नीचे के पोर्शन में dielectric भरा हुआ है जिसका dielectric कांस्टेंट है के थ्री। और ये जो एरिया ए था तो यहाँ पर एरिया आधे का एरिया ए बाय टू हो गया और इसका एरिया भी क्या हो गया ए बाय टू। हाँ, डिस्टेंस डी है पर एरिया क्या हो गया A by two, A by two. अब आपको करना क्या है, आपको दिया हुआ है कि इसका capacitance और इसका capacitance फिगर ए का और फिगर बी का capacitance इक्वल है। हमें क्या करना, जो दिया है वो मानना पड़ेगा और हमें रिलेशन निकालना है किसके बीच, के, के और के टू और के थ्री के बीच, के के बीच और के टू में से के वन मान लेता हूं, तो के वन, के टू और के थ्री के बीच रिलेशन आपको फाइंड करना है। तो करते हैं बच्चों। पहले तो ये बताएँ ये dielectric किस पोजीशन में भरे हुए हैं, तो आप कहेंगे सर dielectric ऊपर भरा है और एक नीचे भरा है। और बेटा जब ऊपर और नीचे की बात हो तो इसे हम कहते हैं पैरेलल कनेक्शन। हाँ है ना बच्चों, क्या आपको पैरेलल कनेक्शन का फॉर्मूला पता है या पैरेलल कनेक्शन समझ में आता है? पैरेलल यही तो होता है बच्चों, ऊपर और नीचे को हम पैरेलल कहते हैं, ये बात आपको पता होगी। तो हम यहाँ पर के वन, के टू और के थ्री के बीच रिलेशन निकालते हैं। तो सबसे पहले हम के वन की बात देखते हैं। तो फॉर, अ, इस capacitor की बात करते हैं फॉर सी वन की। तो बच्चों capacitance का फॉर्मूला क्या होता है, तो आपको ये पता होना चाहिए। फॉर्मूला होता है सर के के वन, कभी हम फर्स्ट capacitance की बात कर रहे हैं तो के ए एप्सिलॉन नॉट याद करें, के A epsilon naught by D, ये आपको फॉर्मूला पता होगा, हाँ है ना। इसे वन क्यों लिखा, क्योंकि इस फर्स्ट डायग्राम में के वन दिया है, तो के A epsilon naught by D dielectric भरने पर capacitance के टाइम्स बढ़ जाता है, ये आपको पता होगा। तो हमने सी वन के लिए तो पढ़ लिया, अब हम किसके लिए पढ़ रहे हैं बच्चों, सी टू के लिए।
अब हम C2 के लिए देखते हैं तो C2 के लिए आप एक अलग नज़ारा देखेंगे। C2 में dielectric एक नहीं कितने भरे हुए हैं, दो dielectric भरे हुए हैं, वो भी कैसे, Parallel कनेक्शन में। तो आप जानते हैं Parallel का फॉर्मूला क्या होता है। तो Parallel कनेक्शन का फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, Parallel कनेक्शन का फॉर्मूला पता होना चाहिए। सर Parallel कनेक्शन का फॉर्मूला क्या होता है? Parallel में फॉर्मूला होता है C equals to C one plus C two, direct capacitance add हो जाते हैं, हाँ है ना। तो बच्चों बताओ इसका capacitance क्या होगा? तो capacitance का फॉर्मूला होता है बच्चों K K A epsilon naught, में यहाँ पे लिख देता हूँ। Capacitance का फॉर्मूला होता है K A epsilon naught by D. पर आप कभी देखें ये तो फॉर्मूला है, यहाँ पर K की जगह बच्चों क्या आएगा, K2 आएगा। ये बात आपको समझ में आ रही है। K की जगह क्या आएगा बच्चों, K2, और A की जगह A नहीं आएगा, क्या आएगा बच्चों, A by two. A की जगह A by two और एप्सिलॉन नॉट तो एज it is, और अपॉन में क्या आएगा बच्चों, D, हाँ है ना। तो ये तो इसकी बात हुई। अब इसकी बात करें तो बच्चों बताओ क्या आंसर आएगा। इसका आंसर आएगा K three A by two epsilon naught by D. Sir क्यों, सिर्फ चेंज किस में आएगा, एक तो dielectric कांस्टेंट में और एरिया में, बाकी तो सब कुछ सेम रहेगा। तो बच्चों एक काम करें, इसमें से जो कॉमन आ रहा है निकाल लो। क्या कॉमन आ रहा है, तो कॉमन आ रहा है ए बाई टू कॉमन आ रहा है। एक काम करते हैं, मैं सिर्फ ए को कॉमन लेता हूँ, एप्सिलॉन नॉट को कॉमन लेता हूँ और डी को कॉमन लेता हूँ, और अंदर क्या बच रहा है, तो अंदर बच रहा है बच्चों K two plus K three, और के टू बाई टू और के थ्री बाई टू का एलसीएम ले लिया तो एलसीएम कितना आ गया टू। इसे मैं इक्वेशन नंबर टू दे देता हूँ। अब आप देखें क्वेश्चन में गिवन है कि भैया पहले का capacitance, इस वाले का capacitance और इस वाले का capacitance इक्वल है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे जी वन, जी वन मतलब गिवन, गिवन क्या है कि भैया सी वन किसके इक्वल है, सी टू के, हाँ है ना। तो सी वन कितना है, सी वन ये है, सी वन है कितना K one A epsilon naught by D, और सी टू कितना है A epsilon naught by D और K two plus K three upon two. कुछ कट रहा तो काट दें, तो आप कहेंगे सर सब तो कट रहा है, ये दोनों ये दोनों सारे कट गए। तो बच्चों के वन और के टू और के थ्री के बीच रिलेशन आ गया। और एग्जाम में ये बार बार पूछा जाता है कि भैया find the relation between K one, K two and K three. कब? जब इस वाले का capacitance सी वन है, इस वाले का capacitance सी टू है, पर इन दोनों में अंतर क्या है? इन दोनों में अंतर ये है कि इसमें dielectric के वन भरा है और इसमें जो dielectric दो भरे हुए हैं, एक तो के टू भरा हुआ है आधे एरिया पे और के थ्री भरा हुआ है आधे एरिया पे, और इनका कनेक्शन कैसा है, Parallel. याद की याद रखना एग्जाम में ये वर्ड यूज नहीं होता, ये आपको अपने दिमाग से पहचानना होता है। ऊपर नीचे को हम क्या बोलते हैं, Parallel. उम्मीद करता हूं कि आपको Parallel कनेक्शन का फॉर्मूला पता होगा कि Parallel कनेक्शन में capacitance ऐड हो जाते हैं, तो इसका capacitance और इसका capacitance क्या हो जाएगा बच्चों, ऐड हो गया।
ठीक है, तो आपको ये बात समझ में आ गई होगी। हम ऐसा एक और क्वेश्चन लेंगे, ऐसे हम अभी दो क्वेश्चन और लेंगे। तो अभी फ़िलहाल ये क्वेश्चन आपको समझ आया होगा। जल्दी से आप इसे नोट डाउन कर लें, स्क्रीनशॉट ले लें, जो करना है जल्दी करें। चलिए बच्चों, अब हम नेक्स्ट इंटरेस्टिंग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और नेक्स्ट इंटरेस्टिंग क्वेश्चन बिल्कुल पुराने जैसा है, बस एक छोटा सा अंतर है, मैं आपको बताना चाहूँगा। मैं फिर से क्वेश्चन को समझा दूं। मान लीजिए फिगर ए में क्या दिया हुआ है, एक capacitor दिया हुआ है जिसकी प्लेट्स का एरिया ए है और दोनों प्लेट्स के बीच का डिस्टेंस कितना है, डी है, और इसके अंदर क्या भर रखा हुआ है, dielectric भरा हुआ है जिसका dielectric कांस्टेंट के वन है और इसका capacitance सी वन है। अब आपको फिगर बी में एक और capacitor दिया हुआ है और इसमें एरिया ए है और यहाँ पर dielectric भरे हुए हैं। यहाँ पर एक dielectric नहीं, कितने dielectric भरे हुए हैं, दो dielectric भरे हुए हैं जिसका dielectric कांस्टेंट के टू है और एक dielectric कांस्टेंट के थ्री है। ये जो भरे हुए हैं कैसे इंसर्टेड हैं, आधी डिस्टेंस डी बाई टू और डी बाई टू पर। आप कहेंगे सर पिछली बार भी तो यही था, तो मैं कहूँगा नहीं बच्चों, पिछली बार एरिया में डिवाइडेड था, मतलब के टू ऊपर था और के थ्री नीचे था। इस बार, इस बार यहाँ पर दोनों का एरिया तो ए ए है पर डिस्टेंस क्या है, D by two D by two. तो आपको क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, दोनों का capacitance सी वन और सी टू इक्वल है और आपको रिलेशन निकालना है के वन, के टू और के थ्री के बीच। तो आपको ये बात समझने की ज़रूरत है कि इस बार जो कनेक्शन है वो कैसा कनेक्शन है बच्चों, कैसा कनेक्शन है आप बता सकते हैं। इस कनेक्शन को आप कैसा कनेक्शन कहते हैं, तो आप कहेंगे सर ये तो हमारा फेवरेट है। फेवरेट कनेक्शन, कौन सा फेवरेट कनेक्शन है बच्चों, सीरीज कनेक्शन है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर किए, क्योंकि सेम क्वेश्चन है। तो सबसे पहले हम पहले capacitance का, पहले capacitor का capacitance निकालते हैं। सर capacitance का फॉर्मूला क्या होता है, तो ए के A epsilon naught by D, ये आपको याद होगा। इसका capacitance कितना होगा, तो K one A epsilon naught by D. K one क्यों लिखा, क्योंकि इसका dielectric के वन होता है और बाकी area epsilon naught by D ये तो आपको पता ही होगा। ये फर्स्ट हो गया। अब हम सेकंड में देखते हैं। तो बच्चों अब हम सेकंड capacitor के लिए देखते हैं, तो for second capacitor C two, तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये दोनों इस बार किस में कनेक्शन कनेक्टेड है, तो क्या लिखेंगे, सीरीज कनेक्टेड है। तो यहाँ पर ये दोनों जो हैं सीरीज कनेक्टेड है, तो आपको सीरीज कनेक्शन का फॉर्मूला पता होना चाहिए। One by C equals to one by C plus one by C, ये आपको पता होना चाहिए। Capacitance का फॉर्मूला होता है सर क्या होता है हम भूल गए, सी इक्विवेलेंट का फॉर्मूला होता है one by C one plus one by C two plus so on, ये आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए।
तो कभी हम इस पूरे को का capacitance निकालें तो पूरे का capacitance तो वन अपॉन सी टू होगा, इज इक्वल टू बच्चों वन अपॉन में capacitance, और capacitance का फॉर्मूला क्या होता है? तो आप कहेंगे सर के, मैं एक काम करता हूँ, ब्लू वाले का ब्लू पेन से लिखता हूँ और रेड वाले का रेड पेन से। तो बच्चों capacitance का फॉर्मूला क्या होता है बता सकते हैं? तो आप कहेंगे सर capacitance का फॉर्मूला तो बहुत ही सिंपल है, क्या होता है? K A epsilon naught by D. तो बच्चों बताओ के की जगह क्या आ जाएगा? के टू, ए की जगह ए आएगा। सर क्यों ए? क्योंकि देखिए इस, इस ब्लू वाले का एरिया भी तो ए है, एप्सिलॉन नॉट आएगा as it is epsilon naught. और कभी हम डी की बात करें, डिस्टेंस की बात करें, तो डिस्टेंस में चेंज आएगा। बच्चों बताओ डिस्टेंस में कितना चेंज आ जाएगा? तो आप कहेंगे सर डिस्टेंस में चेंज आएगा डी बाई टू। कितना आएगा बच्चों? डी बाई टू, हाँ है ना। और कभी हम थर्ड वाले का निकालने की कोशिश करें, जो कि थर्ड वाला ये है के थ्री वाला, तो इसे मैं रेड पेन से लिखता हूँ। बोलो क्या आंसर आएगा? तो रेड पेन कहाँ है? रेड पेन है K three A epsilon naught upon में डी बाई टू, हाँ है ना। अब इसे थोड़ा सा सॉल्व करते हैं, कभी आप तैयार हैं तो। तो बच्चों वन बाय सी टू, हाँ है ना, और ये, ये वाली टर्म जो है क्या हो जाएगी, आप यहाँ पे दिमाग लगाएं क्या होगी। ये फर्स्ट टर्म है और ये डी बाई टू है, तो ये हो जाएगी वन अपॉन में K two A epsilon naught D, और ये जो टू है कहाँ चल जाएगा बेटा? टू जो है सबसे ऊपर चल जाएगा, सबसे ज़्यादा ऊपर नहीं, इस जगह पे चल जाएगा, हाँ है ना, ठीक है। ये डी बाई टू है, चौथी टर्म है, तो फोर्थ टर्म जो है इसके पास आएगी। यहाँ पर ये कंफ्यूजन, मैथ्स का स्टूडेंट हो तो आपको ये पूछना ही नहीं चाहिए। देखिए ये डी बाई टू यहाँ था, ये फर्स्ट टर्म, इसके नीचे एक वन आएगा, सेकंड, थर्ड और ये फोर्थ। फोर्थ टर्म हमेशा कहाँ जाती है? फर्स्ट के पास, तो ये फर्स्ट के पास चली गई, हाँ है ना। ये बात को ध्यान से, और कभी नहीं आए तो मुझसे मत पूछिए क्योंकि ये आपको आना ही चाहिए। ये टू कहाँ जाएगा? सबसे ऊपर, और यहाँ पर बोले क्या आएगा? K three A epsilon naught D, और यहाँ पर आ जाएगा टू। कोई दिक्कत हो तो बोले। अब बच्चों मैं यहाँ पर अब क्या कर रहा हूँ, डी को सबसे ऊपर भेज रहा हूँ, डी कहाँ जाएगा? सबसे ऊपर, और नीचे आ जाएगा two K two epsilon naught, ठीक है, two K two epsilon naught, और यहाँ पर आएगा D two K three A epsilon naught. कुछ कॉमन आ रहा है तो निकाल लें, कुछ कॉमन आ रहा है तो निकाल लें। तो कॉमन जो आ रहा है वो है डी आ रहा है, और क्या आ रहा है? टू भी आ रहा है, पर मैं टू को कॉमन एक काम करता हूँ निकाल लेता हूँ। टू कॉमन आ रहा है, ए आ रहा है, एप्सिलॉन नॉट आ रहा है, तो यहाँ क्या बचेगा बच्चों? One upon K two plus one upon K three. इसे मैं इक्वेशन नंबर क्या दे देता हूँ, टू दे देता हूँ। अब आपको क्वेश्चन में गिवन क्या है, आपको क्वेश्चन में गिवन ये है कि सी वन जो है किसके इक्वल है, सी टू के। तो एक काम करता हूँ मैं यहाँ पर सी वन और सी टू को एक जैसा बनाने के लिए सी वन का रेसिप्रोकल ले लेता हूँ, जिससे कि अरे देखिए इसका रेसिप्रोकल लेना मुश्किल है, हाँ है ना, पर इसका रेसिप्रोकल लेना आसान है। तो एक काम करता हूँ मैं सी वन का रेसिप्रोकल कर लूँ तो बोलो क्या आएगा, डी अपॉन में के वन एप्सिलॉन नॉट, हाँ है ना। अब आपको गिवन क्या दिया हुआ है, सी वन सी टू के इक्वल है, हाँ है ना। अब सी वन सी टू के इक्वल है तो वन अपॉन सी वन और वन अपॉन सी टू भी आपस में इक्वल होगा, हाँ है ना। अब वन अपॉन सी वन कितना है चेक कीजिए, जगह कम पड़ जाती है हर बार। तो एक काम करता हूँ मैं इसी डायग्राम को ही रफ कर देता हूँ, क्योंकि नहीं दिखे तो मज़ा ही नहीं आएगा। एक काम करता हूँ मैं इस डायग्राम को ही रफ कर देता हूँ और आंसर आ ही गया है, एक लाइन में आंसर आ जाएगा, थोड़ा सा सॉल्व करना है बस। तो बच्चों वन बाय सी वन कितना है, तो वन बाय सी वन है डी अपॉन में के वन ए एप्सिलॉन नॉट, और सी टू कितना है, तो सी टू है डी अपॉन में टू के एप्सिलॉन नॉट और वन अपॉन में के वन, ये के टू है और के थ्री। तो डी अपॉन एप्सिलॉन नॉट से D upon epsilon naught cancel, तो यहाँ पर क्या बचेगा बच्चों, तो वन अपॉन के वन बचेगा और यहाँ पर बचेगा वन अपॉन में टू के वन, सॉरी ये कितना है के टू के थ्री। ये हो गया इस बार का रिलेशन। थोड़ा सा अजीब है पर यही इसका क्या है बच्चों आंसर है। आप चाहें तो इसे और थोड़ा एलसीएम लेके सुधार सकते हैं, पर ये जो है यहाँ तक भी लिखा तो चल जाएगा, हाँ है ना बच्चों। और कभी आप इसका एलसीएम लेते हैं तो सुंदर सा आंसर आ सकता है, तो आप लेने की कोशिश करें। तो बच्चों मुझे बताएं क्या ये क्वेश्चन समझ आया, क्या ये क्वेश्चन समझ आया? क्यों पिछली बार क्वेश्चन में दो कैपेसिटर, दो dielectric भरे हुए थे जो पैरेलल में थे, और इस बार जो दो dielectric भरे हुए हैं वो सीरीज में है। बस इतना सा अंतर है, और इसी अंतर की वजह से के वन, के टू और के थ्री में अलग आंसर आ रहा है। उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपको समझ आया होगा। हम ऐसा एक और क्वेश्चन करने वाले हैं जो कि एग्जैक्टली तो नहीं पर थोड़ा-थोड़ा मिलता जुलता है, जो एग्जाम में हमेशा आता है। तो चलिए जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ले लीजिए। चलिए बच्चों अब हम एक और क्वेश्चन करते हैं जो कि dielectric पर हमारा लास्ट क्वेश्चन होगा। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन में क्या है। तो आपको तीन डायग्राम दिए हुए हैं, A B and C. A में जो capacitor है उसका एरिया है ए है, डिस्टेंस डी है और इसके अंदर भरा हुआ है dielectric. और सेकंड में जो दो dielectric भरे हुए हैं जिनका area A by two, A by two है, ऊपर जो भरा हुआ है इसका dielectric कांस्टेंट के बाय टू है और नीचे जो dielectric भरा हुआ है इसका dielectric कांस्टेंट के थ्री है और डिस्टेंस डी है। अब आपको ये पता तो चल चुका होगा कि ये जो कनेक्शन है वो कनेक्शन जो है पैरेलल कनेक्शन है।
बच्चों ये बात समझ में आ गई होगी। Parallel क्यों? क्योंकि ऊपर नीचे Parallel होता है। और यहाँ पर ये कौन सा कनेक्शन है बच्चों? Series कनेक्शन है। Series क्यों है तो आप जानते होंगे, Series, Series ऐसा चलता है, तो Series कनेक्शन ये है। मैं इसको थोड़ा सा लिख दूं, Series कनेक्शन। तो आपको क्या दिया है क्वेश्चन में कि C one, C two, C three इन तीनों का capacitance लगभग क्या, लगभग क्या इक्वल है। तो आपको रिलेशन निकालना है K one, K two, K three, K four and K five में। तो चलिए बच्चों बिना देर के स्टार्ट करते हैं। अभी ऐसा ही क्वेश्चन हमने किया था। तो सबसे पहले हम सी वन के लिए निकालते हैं। तो for C one capacitor, C one का फॉर्मूला तो आप जान गए होंगे। सी वन का formula K one A epsilon naught by D. ये क्वेश्चन नंबर क्या हो गया बच्चों, वन हो गया। अब कभी हम सी टू के लिए निकालें तो सी टू में, सी टू में कभी हम देखें तो सी टू में कौन सा कनेक्शन है, Parallel कनेक्शन है। तो बच्चों capacitance of, capacitance of parallel capacitor, capacitance of parallel capacitor. और कभी हम इसके फॉर्मूले को देखें तो फॉर्मूला जो होता है वो C one plus C two होता है, ये आप जानते हैं। तो इसका जो capacitance जो है सी टू वो किसके इक्वल होगा, C one plus C two, मतलब इसके capacitance प्लस इसके capacitance के। तो इसका capacitance कितना है, तो इसका capacitance होगा के टू। सर फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मूला होता है K A epsilon naught by D. तो के, के की जगह के टू आएगा, एरिया की जगह ए बाय टू आएगा और एप्सिलॉन नॉट बाय डी, मैं डी को यहीं पे लिख देता हूँ। और इसका क्या आएगा बच्चों, तो इसका आएगा के थ्री, ए की जगह जो आएगा A by two epsilon naught by D. कुछ कॉमन आ रहा है तो कॉमन लेने में झिझक ना करें, कॉमन आएगा A epsilon naught by D common ले लेता हूं मैं, तो अंदर क्या बचेगा, अंदर बचेगा K two plus K three divide by two. ठीक है बच्चों, ये बात आपको समझ आ गई होगी। अब हम किसके लिए निकालते हैं, थर्ड कैपेसिटर के लिए, सी थ्री के लिए। तो हम यहाँ पर कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे, series combination of two capacitor. क्या लगाएंगे बच्चों, series combination of two capacitor. और Series का फॉर्मूला तो आपको पता है, Series में रेसिप्रोकल्स में ऐड होते हैं, ये आपको पता होना चाहिए, Series में रेसिप्रोकल्स में ऐड होते हैं। तो बच्चों इसका फॉर्मूला क्या होगा, इसका होगा K A epsilon naught by D. और सर कहाँ कहाँ चेंज आएगा, तो चेंज आएगा के में, के फोर आएगा, ए में तो कोई चेंज नहीं आएगा, एप्सिलॉन में चेंज नहीं आएगा और डी में चेंज आ जाएगा डी बाई टू। और इसमें तो K epsilon naught D by two.
और अभी थोड़ी देर पहले हमने यहाँ पर चर्चा की थी कि टू जो है सबसे ऊपर नहीं जाएगा, यहाँ पर सबसे बड़ी गलती यही करते हैं लोग। तो यहाँ पर ये टू कहाँ जाएगा, तो टू जो है डी तो सबसे ऊपर चल जाएगा, अभी लास्ट लेक्चर में हमने देखा था डी ऊपर चल जाएगा, पर ये जो टू है वो इस जगह आएगा, तो two K four epsilon naught, यहाँ पे डी ऊपर चल जाएगा और टू यहीं पे रहेगा, के फाइव ए एप्सिलॉन नॉट। अब चाहें तो क्या कर ले, इसका कॉमन निकाल ले, तो कॉमन क्या आएगा बच्चों, डी कॉमन आएगा, ए कॉमन आएगा, एप्सिलॉन नॉट कॉमन आएगा, तो अंदर क्या बचेगा, तो अंदर बचेगा, कभी हम यहाँ पे टू भी कॉमन ले लें तो अंदर बचेगा के फोर प्लस के फाइव। एक काम करते हैं, इसका एलसीएम ले लेते हैं, तो डी अपॉन में टू एप्सिलॉन नॉट और एलसीएम जो आएगा वो आएगा के फोर के फाइव, और यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई होके के फोर के फाइव, और इस टू को मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सुंदरता के लिए। तो कभी मैं सी थ्री का रेसिप्रोकल करूँ तो यहाँ पर ए एप्सिलॉन नॉट ऊपर चल जाएगा, डी नीचे आ जाएगा, टू ऊपर, के फोर के फाइव भी ऊपर, और नीचे आ जाएगा के फोर प्लस के फाइव। तो बच्चों ये तीसरी चीज़ हो गई। अब क्वेश्चन में आपको क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन में दिया हुआ है कि C one C two C three आपस में इक्वल है, तो हम यहाँ पर लिख देते हैं जी वन। जी वन क्या है, जी वन है कि सी वन सी टू और सी थ्री के इक्वल है। तो सी वन सी टू और सी थ्री को इक्वल रखो, तो मेरे पास जगह नहीं है, तो A epsilon naught by D, A epsilon naught by D, epsilon naught by D आपस में क्या हो जाएंगे, कैंसिल, हाँ है ना, कैंसिल हो गए, तो सिर्फ क्या बचने वाला है फाइनल आंसर में, लेफ्ट में बचेगा के वन, बीच में बचेगा क्या बचेगा बच्चों, K two plus K three upon two, और सी थ्री में क्या बचेगा two K four K five, K four plus K five. ये आपका फाइनल आंसर आ गया, और यही आपका क्या है, रिलेशन है किसके बीच, K one K two K three K four और के फाइव के बीच। तो बच्चों उम्मीद करता हूं कि आपको ये तीनों क्वेश्चन समझ में आए होंगे और अच्छे से समझ में आए होंगे। तो आज मैं इस लेक्चर को यहीं कंप्लीट करूंगा, और अभी हमें और न्यूमेरिकल्स करने हैं सीरीज़ और पैरेलल में, पर यहाँ पर हमने dielectric वाले क्वेश्चंस को कर लिया है। तो बच्चों अब मैं आपसे अगले लेक्चर में जल्दी ही मिलूंगा, तब तक के लिए bye bye, tata, see you, जय हिंद, वंदे मातरम।